ओटीजी के जरिए मोबाइल में मेमोरी कार्ड कैसे चलाएं, कैसे उसमें डाटा ट्रांसफ़र करें, इन सब सवाल का जवाब आपको इस वीडियो में मिल जाएगा। तो चलिए अब मैं आपको बताता हूँ कि कैसे आप ओटीजी के जरिए मोबाइल में मेमोरी कार्ड चला सकते हैं। तो इसके लिए आपको तीन चीज़ चाहिए होगी। सबसे पहले memory card, of course memory card चला रहे हैं तो मेमोरी कार्ड तो चाहिए ही होगा। एंड सेकंड ओटीजी, अगर आपका मोबाइल टाइप सी मोबाइल है तो आपको टाइप सी ओटीजी ले लेनी है। अगर यूएसबी मोबाइल है तो आपको यूएसबी ओटीजी ले लेनी है, ठीक है। एंड थर्ड, आपको कार्ड रीडर चाहिए होगा। आपको ये 20 से 30 रुपए में किसी भी मोबाइल शॉप पे मिल जाएगा, आप उसे ले लीजिए, ठीक है। अभी आपको अपने मेमोरी कार्ड को कार्ड रीडर में अटैच कर लेना है। अटैच करने के बाद अभी जो आपका कार्ड रीडर है उसे आप ओटीजी में कनेक्ट करेंगे। अभी आपको ओटीजी को मोबाइल के साथ कनेक्ट कर लेना है, तो आपके मोबाइल के साथ मेमोरी कार्ड चल जाएगा। देखा, मेमोरी कार्ड को हमने मोबाइल में लगाया भी नहीं है, हमने केवल बाहर से ही मेमोरी कार्ड को मोबाइल के साथ अटैच कर लिया और हम आसानी से अपने मोबाइल के साथ मेमोरी कार्ड भी यूज़ कर सकते हैं। तो अगर आपके केस में मेमोरी कार्ड नहीं चल रहा है तो आप एक काम कीजिए, मोबाइल की सेटिंग में आइए, यहाँ पर आपको सर्च करना है ओटीजी। ओटीजी की सेटिंग आ जाएगी, सेटिंग को अनेबल कीजिए। अभी आप यहाँ पे फाइल मैनेजर ओपन करेंगे, यहाँ पर आपको यूएसबी स्टोरेज मिल जाएगी, यहाँ पे क्लिक करेंगे तो आपके मेमोरी कार्ड का डाटा यहाँ पे शो हो जाएगा। यहाँ से आप अपने मेमोरी कार्ड के डाटा को एक्सेस कर सकते हैं। अगर आपको अपने मोबाइल के डाटा को मेमोरी कार्ड में कॉपी करना है तो आप अपने मोबाइल की स्टोरेज में आएंगे, यहाँ पर आप जिस भी फाइल को अपने मेमोरी कार्ड में कॉपी करना चाहते हैं उस फाइल को आप यहाँ पे सिलेक्ट कर लेंगे। इसके बाद आप यहाँ पे मोर पे क्लिक करेंगे, यहाँ पर आपको कॉपी का ऑप्शन मिल जाएगा। जैसे ही आप यहाँ पे कॉपी पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने कुछ इस प्रकार के इंटरफेस आ जाएंगे। तो हमें मेमोरी कार्ड में ये डाटा ट्रांसफर करना है तो आपको यहाँ पे यूएसबी स्टोरेज पे क्लिक करना है। इसके बाद आप यहाँ पे कोई भी एक फोल्डर क्रिएट करके उस फोल्डर में इस डाटा को पेस्ट कर सकते हैं, या फिर आप यहाँ पे डायरेक्ट पेस्ट पे क्लिक कर दीजिए तो आपके मेमोरी कार्ड में बाहर की तरफ ही ये डाटा आ जाएगा। तो मैंने यहाँ पे पेस्ट पे क्लिक किया तो देख सकते हैं ये एप्लीकेशन यहाँ पे आ चुके हैं। अब मैं किसी भी मोबाइल में मेमोरी कार्ड अटैच करके उस मोबाइल में इस एप्लीकेशन को इंस्टॉल कर सकता हूँ। सेम इसी प्रकार से अगर आपको कोई वीडियो, फोटो, म्यूजिक, कोई भी फाइल ट्रांसफ़र करनी है तो आप इस प्रकार से सिलेक्ट करके उसे कॉपी कर सकते हैं।